माशाल्लाह सुबहान अल्लाह देखिए मैंने मटरी और चिकन को तैयार किया, किस तरह से तैयार करूँगी लो, आप लोग गौर से देखें। सबसे पहले हम मटरी को तोड़ेंगे, किचन गार्डन में जाएंगे। माशाल्लाह सुबहान अल्लाह ये देखिए हमने मटरी तोड़ के पकानी है। ये देखिए इस तरह से इसकी फलियाँ सी होती हैं। माशाल्लाह देखिए कितनी प्यारी नज़र आ रही है इसकी लुक। ये हमारा किचन गार्डन है। माशाल्लाह बहुत ही प्यारी मटरी लगी हुई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Big Food ck में खुश आमदीद। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, जहाँ के भी खुश रहें। आज हम आपसे शेयर करेंगे मटरी बनाएंगे। सबसे पहले हमने प्याज काटा है, दो स्मॉल प्याज लिए, अच्छी तरह से हमने इसको वाश किया, पहले खुश्क किया इसका पानी, उसके बाद कुकिंग ऑयल डाला है। एक पाव के करीब हम कुकिंग ऑयल डालेंगे इसमें। माशाल्लाह सुबहान अल्लाह बहुत मज़े की मटरी तैयार होगी। आप लोग गौर से देखें, एक एक टिप्स को फॉलो करें। काफ़ी टाइम बाद मैं वीडियो बना रही हूँ क्योंकि मसरूफ़ियत ऐसी थी जिसकी वजह से मैं वीडियो नहीं बना सकी। तो आज से शुरू करते हैं Big Food ck video बनाया करूँगी मैं। तो माशाल्लाह प्याज थोड़ा सा प्याज का कच्चापन हमने ख़त्म करना है। उसके बाद हमने चिकन को अच्छी तरह से वाश किया है। चिकन सारा इसमें डाल दें। तकरीबन हमने चिकन लेना है एक किलो। प्याज का कच्चापन ख़त्म हो गया है। सारा हम चिकन डाल देंगे क्योंकि हमने चिकन को इतना पकाना है, साथ चिकन भी हम रेज़ा रेज़ा कर देंगे, इसकी हड्डियाँ भी रेज़ा रेज़ा हो जाएंगी। बाद में फिर हम हड्डियाँ सारी इसके निकाल देंगे इसमें से, चिकन में से। ये आधा किलो मैंने टमाटर इस्तेमाल करने, क्योंकि मैं एक हाथ से वीडियो बना रही हूँ, एक हाथ से कुकिंग कर रही हूँ। माशाल्लाह सुबहान अल्लाह बहुत ही प्यारा कलर आ गया है चिकन का। रफली कटिंग करके हमने टमाटर डाल दिए। ये मटर इतनी मज़े की बनती है, बहुत ही मज़ा आता है। आप बना के खाएं रमज़ान शरीफ में तो बहुत मज़ा आता है खाने का, सहरी को खाएं मज़ा आ जाता है। माशाल्लाह सुबहान अल्लाह। ये देखिए लहसुन मैंने डाला है, तकरीबन बीस जवे होंगे लहसुन के, वो मैंने डाले अच्छी तरह से पीस के मैंने डाल दिया था।
अभी हमने इसमें कोई मसाला नहीं डाला, सिर्फ नमक डाल सॉरी सिर्फ लहसुन हमने डालना, उसके बाद टमाटर डालें। टमाटरों का कच्चापन ख़त्म होगा तो उसके बाद हमने मसाले सारे डालने हैं। इसमें सिंपल से मसाले डालेंगे, इतने ज़्यादा नहीं डालेंगे। एक चम्मच हमने रेड मिर्च डाली है। एक ही चम्मच हम नमक की डालेंगे। आप हम अपनी मर्ज़ी से मसाले कम और तेज़ कर सकते हैं। दालचीनी पाउडर पाँच एम एल डाला है हमने, पाँच एम एल हल्दी ऐड की है। मसाले आप जितने मर्ज़ी डालें, लेकिन मैं इसमें सिंपल से मसाले डालूँगी, इतने ज़्यादा मैंने मसाले इसमें नहीं डालने। माशाअल्लाह सुबहान अल्लाह, बहुत मज़े की बनती है। दिल करता है मटरी को चमचों के साथ खाएं। सुबहान अल्लाह। मटरी को हमने काट के अच्छी तरह से एक दो बॉयल करके उसका पानी हमने गिरा दिया था। जो भी हमारे चैनल पर नहीं हुए सब्सक्राइब कर दिया करें, लाइक किया करें, शेयर किया करें। जिसे नहीं पता उसे भी पता चल जाता है। ये देखें माशाल्लाह मटरी है, ये मैंने बॉयल की हुई है। तकरीबन मैंने इसे तीन चार बॉयल आए तो मटरी को चूल्हे से उतार लिया था। अच्छी तरह से हमने छोटी छोटी काटी थी। माशाल्लाह सुबहान अल्लाह, बहुत मज़े की बनती है। आप ये बना के खाएं, बहुत ही ज़बरदस्त प्यारी ये सब्ज़ी है। जिसने ना खाई हो कभी तो वो भी खाएगा तो फिर छोड़ेगा नहीं इसको, बार बार खाने का दिल करता है। ये इस सर्दी के सीज़न में होती है, इस मौसम में, क्योंकि इतनी ज़्यादा ये होती नहीं है। एक दो बार आप पकाएंगे तो साथ ये ख़त्म हो जाती है। ऊपर से कवर कर देंगे। तकरीबन हमने पंद्रह बीस मिनट के लिए ऊपर से कवर करना है। गोश्त को अच्छी तरह से चिकन को हमने नरम करना है। फिर इसको रेज़ा रेज़ा कर देंगे इसी में। ऊपर कवर देते हैं, इसके ऊपर ढकना दे देंगे।
माशाल्लाह बीस मिनट बाद हमने ढकना उठाया, इसको अच्छी तरह से रेज़ा रेज़ा किया। ये देखिए हमने मेथी डाली है, घर की मेथी हमने खुश्क की है थोड़ी बहुत। माशाल्लाह बहुत ही प्यारी। ज़ीरा हम साबुत ऐड करते हैं ज़्यादातर कुकिंग में, हमने पीसा बहुत कम इस्तेमाल करते हैं। ये देखिए हमने हाथों से मसला है खुशबूदार और जायके वाला। हाथ से मसले तो इतनी प्यारी इसकी खुशबू होती है ज़ीरे की। हमें लाइट का मसला है, लाइट कभी आ रही है कभी जा रही है। ये देखें हड्डियों के साथ बिल्कुल चिकन नहीं रहा। ये देखें माशाल्लाह सारे चिकन को हमने रेज़ा रेज़ा कर दिया है। माशाल्लाह सुबहान अल्लाह। धनिया हमने थोड़ा सा काटा है, ऊपर से डेकोरेशन के लिए डिश आउट करते हैं, प्लेट में सर्व करते हैं। छोटी सी रिक्वेस्ट करते हैं, आप हमारे चैनल पर न्यू हुए सब्सक्राइब कर दिया करें, वीडियो को पूरा वॉच किया करें। माशाल्लाह सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह बहुत ही प्यारी बनी है हमारी मटरी और चिकन, खुशबूदार जायके वाली। माशाल्लाह सुबहान अल्लाह। ये देखिए इसकी लुक कितनी प्यारी है। बाहर मैं अपने गैरेज में लेके आई हूँ, उसके साथ गैरेज में पौधा रखा उसके साथ वीडियो बना रही हूँ। माशाल्लाह सुबहान अल्लाह। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, खुदा हाफिज़। जो भी हमारे चैनल पर न्यू है सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर किया करें। खुदा हाफिज़।